हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को शुभ प्रभात, गुड मॉर्निंग, आदाब, सत श्री अकाल, जय माता दी, जय श्री राम। मित्रों, कल आ, थोड़ा सा जानते हैं गंभीर हो गई थी, स्वास्थ्य को लेकर गंभीरता ज़्यादा बढ़ती जाती है क्योंकि रेस्ट देने का बोला गया है वॉइस को, लेकिन आपके लिए लगातार जद्दोजहद करनी पड़ती है क्योंकि आपको कोई निगेटिव इम्पैक्ट ना आपकी मानसिकता पर प्रभावित हो, कोई गलत तथ्य आप तक ना पहुँचे, इसकी पूरी एहतियात बरतने के लिए लगातार वीडियो प्रेषित करता हूँ। तो आज उनहत्तर हज़ार भर्ती पर जो कल वीडियो पूरी कंप्लीट एनालिसिस के बाद नहीं भेज पाया था, क्योंकि तब से लेकर आज मॉर्निंग तक आपको जो मानसिक प्रताड़ना दी गई है, विशेषतः बीएड अभ्यर्थियों को, इस वीडियो से वो सारी मानसिक, मैंने हालांकि हर एक वीडियो में बताया था, आखिरी वीडियो में भी आप लोगों को बोला था कि बीएड को परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन अधिकतर मैं देख रहा हूँ जो मैसेजेस आ रहे हैं व्हाट्सएप पे और जो टेलीग्राम ग्रुप में, उस पर परेशानी वाले देख रहा हूँ मैं कि प्रश्न चिन्ह है, बीएड वाले खुद कुछ परेशान हैं, तो उनकी वो भी परेशानी मैं दूर कर देना चाहता हूँ इस वीडियो से, ठीक है ना। तो बहुत आराम से देखिएगा, जितना पेशेंस आप मेरी वीडियो को देते हैं, जितना प्यार देते हैं, वो ज़रूर दीजिएगा और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो आज बात करूंगा कि इरशाद सर के जितने भी सर के सामने जितने भी आर्गूमेंट रखे गए उपेंद्र नाथ मिश्र जी के द्वारा, वो कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह उस पर बना रहा, कोई औचित्य नहीं रहा उनके आ, आ, किसी भी तथ्यों को प्रदर्शित करने का। कोई जब भी कोई तथ्य वो प्रदर्शित करते थे, इरशाद सर एक प्रश्न चिन्ह उठाकर एक प्रश्न रख देते थे जिसका कोई जवाब नहीं रहता था। तो आज पूरी तथ्यात्मक बातचीत करेंगे और आज की सुनवाई की आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। उम्मीद करूंगा कि आप लोगों की प्रार्थना और आप लोगों की दुआ मिलती रहेगी, स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो रहा है और जल्दी ठीक हो जाएगा। तो कल की सुनवाई का सार, अब बीएड को कोई समस्या नहीं है, पहले बता दूं, वीडियो शुरुआत कर रहा हूं और बीएड वाले परेशान बिल्कुल ना मित्रों, क्योंकि आपको हटाने वाला इस भर्ती से कोई नहीं है, ठीक है ना, न कोई आएगा अलग से। आपको सरकार ने शामिल किया है, चाहे मैं एक बार कहूँ चाहे फर्जी तरीके से शामिल किया है, चाहे सही तरीके से शामिल किया है, कानून सरकार बनाती है, सरकार ने कानून बनाया है, शामिल किया है आपको। और तब तक इस चीज़ को लिख लीजिए, मैं जब से इस भर्ती प्रक्रिया से जुड़ा हूँ एक ही बात बोलता हूँ कि बीएड को तब तक नहीं हटाया जा सकता इस उनहत्तर हज़ार भर्ती से, जब तक बीएड के एक एक योग्य अभ्यर्थी जो तय मानक पर खरे उतरेंगे, ये भी जानते रहिए, तय मानक पर जो भी हैं वो जब तक प्राथमिक की एक सीट पर बैठ नहीं जाते हैं, शिक्षण कार्य प्रारंभ नहीं कर देते हैं, तब तक कोई भी उनको छू नहीं सकता। इस चीज़ को जान लीजिए। और जब वो वहाँ पहुँच जाएंगे तब फिर कोई छूने का उचित भी नहीं, ठीक है।
मैं एकदम अच्छे से एक एक चीज़ क्लेरिफाई करता चलूँगा। बीएड के जो भी कैंडिडेट हैं बहुत ध्यान से सुनेंगे। अब बात करूँगा कि कल कुछ तथ्य हैं जो गुमराह करने वाले थे, कुछ ट्रेनी टीचर वाला कुछ एक प्रश्न चिन्ह था, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा था क्या, बीएड वालों को छः महीने का जो ब्रिज कोर्स है तो उस पर लेकर कुछ निगेटिव इम्पैक्ट है। कुछ ऑडियो आप सुने होंगे जो फर्जी तरीके वाले होते हैं, जब सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है, बहुत ज़्यादा गुल हो जाती है किसी की, तो वो सोचते हैं किसी न किसी तरह एक ऑडियो आए, फर्जी तरीके से एक अपनी तरीके से खुशी प्रदर्शित की जाए ताकि विपक्ष के खेमे में भी सुदबुगाहट बनी रहे। तो ऐसा कुछ नहीं है, उनको ये समझना चाहिए कि आप कितना मानसिक प्रताड़ित करोगे। वही वाला मैंने बोला था ना, भागते भूत की लंगोट सही, तो वही उनका क्रियाकलाप है कि अब तो हारना है ही, कुछ और मानसिक प्रताड़ित कर लें। क्यों? क्योंकि इन्होंने इतना सीखा ही है मानसिक प्रताड़ना, मानसिक प्रताड़ना करना, इतना ही इनके पास शिक्षा है। शिक्षा अच्छी होती तो प्राथमिक विद्यालय की सूरत बदली होती, मैं बार बार बोला हूँ। अब चलिए कल की अपडेट पर बातचीत कर लेते हैं ताकि आपको तथ्य हीनता वाली जो चीज़ें मिल रही हैं वो ना मिले। तो वहीं कल की बात से प्रारंभ किया था उन्होंने, स्टार्टिंग से एकदम अच्छे से बताऊंगा, सुनवाई का पूरा एक सार आपको इस वीडियो मिल जाएगा, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं, बस ध्यान से सुनना है आपको, ठीक है। तो हुआ क्या, कल की सुनवाई प्रारंभ हुई। सुनवाई प्रारंभ होते ही सबसे पहला प्रश्न ये उठा था, और हम लोगों की सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी यही, क्या एक्सपेक्टेशन थी सबसे ज़्यादा, कि प्रश्न उठाया जाए जज महोदय के द्वारा सबसे पहले कि इन इन प्रश्नों का आप जवाब दें, और वही किया इरशाद सर ने। तो कहीं ना कहीं ये आपकी एकजुटता और आपके प्यार की वजह से कि वीडियो आप जितना ज़्यादा शेयर करते हैं तो वो जाती हैं चीज़ें, और उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें सबके समक्ष जाएं और सबको सही चीज़ें पता चले, क्योंकि तथ्यहीनता, गुमराह करने वाली स्थितियाँ बहुत सिंगल बेंच में हुई थी, अब नहीं होने वाली डबल बेंच में, क्योंकि योग्य लोग हैं, हालांकि वो भी योग्य हैं, लेकिन गुमराह वाली स्थिति बनी थी। ऐसा कुछ नहीं, मैं किसी न्यायपालिका पर या किसी जस्टिस महोदय पर प्रश्न चिन्ह नहीं उठा रहा हूँ, बात है वो बात है, ठीक है। तो बात हुई, प्रश्न चिन्ह उन्होंने सीधे सबसे पहले इरशाद सर ने उठाया कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जो चालीस पैंतालीस कट ऑफ था वो उसी भर्ती प्रक्रिया के लिए था, उनहत्तर हज़ार के लिए नहीं था, नहीं था। सीधी बात, पहली बात। अब उपेंद्र नाथ मिश्र जी के बाद तो कोई आंसर है नहीं, कल नहीं था, परसों नहीं था, कल की सुनवाई भी नहीं था, तो उन्होंने आगे अपनी बात रखना शुरू किया क्योंकि उनको भी अपना सबमिशन पूरा करना है, ठीक है। बात आगे बढ़ाई उन्होंने। देखिए आप लोग का बीच में इंटरप्शन, जो जो प्रश्न मेरे दिमाग में आते जाएंगे, आप लोगों के जो कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ तो प्रश्न आते जाएंगे तो उसका जवाब भी देता जाऊँगा, तो परेशान बिल्कुल मत होइएगा। तो आप लोगों का प्रश्न आ रहा था कि कब तक ये सुनवाई करेंगे सर, सबमिशन पूरा करिए, कितने वकील हैं। तो देखिए ये प्रश्न है सबसे बड़ा, तो अपनी पक्ष की तरफ से एक प्रश्न उठाना चाहिए कि सर बार बार जब आंसर आपको नहीं मिलता है जस्टिस महोदय से, प्रश्न ये उठाना चाहिए जब आपके प्रश्नों के अनुसार उत्तर नहीं मिल रहा है, क्योंकि आप लोगों ने ही बार बार प्रश्न किया था, जब भी एजी सर कुछ भी बातचीत करते थे कालिया सर बात करते थे, माथुर सर जब बात करते थे तो उनको बोलते थे तथ्य से मत भटकिए, सही पर चीज़ों पर बातचीत करिए। तो ये आप इस पर क्यों नहीं बोलते हैं? पहली बात। दूसरी बात, जब भी हमारे पक्ष की सुनवाई होती थी, हमारे मोस्ट सीनियर जब ये अधिवक्ता कुछ बोलते थे तो आप प्रश्न उठते थे कि इस बात का जवाब दीजिए। बार बार ये जियो लागू हुआ तो क्यों लागू हुआ, इस पर क्यों, इसी पर चर्चा करिए। तो हमारे जितने भी सीनियर अधिवक्ता हैं उसी पर चर्चा की आपके अनुसार। आपने प्रश्न पूछा था इसलिए जवाब दिया गया। तो यहाँ पर आपके प्रश्नों का जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा है, ये आपका सबसे बड़ा प्रश्न होना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट है। ये आप लोग मुझे अपनी प्रतिक्रिया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मैं सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। तो इन्होंने फिर वहीं अपना टेबल चार्ट सपोज़ के माध्यम से, सपोज़ सपोज़ वर्ड्स का समझते हैं ना कि मान लीजिए, तो हम तो मान रहे हैं कि शिक्षा मित्र नौकरी के लिए नहीं है, ये हम मान रहे हैं, है ना। अब वो कौन से शिक्षा मित्र, ये मत समझिएगा कि जो शिक्षा मित्र एलिजिबल उनको, देखिए अब ये टैग एक लग गया है ना, जैसे बीएड को एक टैग लग दिया है इन उनके द्वारा कि बीएड नहीं शामिल किया जाए, बीएड को द्वितीय प्राथमिकता दी जाए, दी जाए, तो वैसे हम भी बोल रहे हैं कि शिक्षा मित्र वही जो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, तो हम भी मान के चलते हैं कि नहीं है एलिजिबल, और क्या। तो इनकी तरह माना गया कि ये एक टेबल है और इसमें एक तरफ बीटीसी है, एक तरफ बीएड है और ये एक तरफ शिक्षा मित्र है। तो इनको इतना, इनका इतनी हाई मेरिट है, इनको इतनी हाई मेरिट है, हमारी कोई हाई मेरिट है ही नहीं। तब इरशाद, देखिए जस्टिसों के पास अगर सारी चीज़ें तथ्य हैं उनके सामने और उन्होंने अच्छे से केस की स्टडी की है तो उनको आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते हैं, पहली बात बहुत स्पष्ट तरीके से। जैसे इन्होंने ये बात रखी, उपेंद्र नाथ मिश्र जी ने सीधे इरशाद सर का क्रॉस था कि आपको तो भारांक भी मिल रहा है, उम्र में छूट भी मिल रही है, उसको क्यों नहीं मेंशन कर रहे हैं आप यहाँ पर। तो फिर गुमराह वाली स्थिति फिर से ख़त्म हो गई उनकी। ठीक है, अब आते इनके पास तो कोई मुद्दा बचा नहीं, कोई मुद्दा नहीं बचा। वहीं की ऑप्शनल था, नंबर ऑफ कैंडिडेट ये थे, ये रिटर्न एग्ज़ाम था, वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें सबको पता है। ठीक है, मैं इस पर नहीं जाऊँगा। मेन बात क्या है कि बीएड के जो अभ्यर्थी परेशान है, मैं उसका जवाब दूंगा अब कि बीएड पर क्या-क्या प्रश्न उठाया गया, जजों के द्वारा सही चीज़ें क्या बोली गई और आपको क्यों भरमाया जा रहा है, ये पर चर्चा करूँगा अब। अब भैया बीएड को दिखाने से पहले उन्होंने बोला कि जो बीसवां संशोधन हुआ है उसके अनुसार बीएड एलिजिबल नहीं है, है ना। बीएड की जो संख्या प्रदर्शित की जा रही है वो पूरी तरीके से फर्जी है। तो इस पर इनका स्पष्ट तरीके से आपके जजों का सबसे पहला ये प्रश्न क्रॉस इनके था, क्या मतलब आप मानते हैं बीएड एलिजिबल नहीं है, तो मतलब आपका यही सबमिशन। सबसे इम्पोर्टेंट बात याद रखिए, इरशाद सर ने क्या बोला, एक लाइन आप एकदम अच्छे से समझ लीजिए कि is this your submission that BEd is not eligible for this exam.
तो फिर जब ये देखिए, ये बात जब मैंने आपको कल बताई थी तो उनका बस एक ही कमेंट था, नो नो नो। भैया जब आप यही चीज़ बोल रहे हो तो जब आपके जस्टिस महोदय वही प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं कि अच्छा ठीक है आप यही बोल रहे हैं, तो बोले नहीं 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 नहीं। अरे कैसा मतलब आप सबमिशन कर रहे हो यार, कैसा अपनी बात रख रहे हो, ये तो समझ ही में नहीं आ रहा है। मतलब ये कान पकड़ रहे हैं सीधे सीधे, जज महोदय सीधे कान पकड़ रहे हैं तो उनको नहीं, घुमा के कान पकड़ रहे हैं, जब पूछा जा रहा है तो वो भी नहीं बता पा रहे हैं। तो ऐसे ऐसे हमारे अधिवक्ता लोग हैं। ठीक है, आगे क्या हुआ तो इस पर तो कुछ बात हुई नहीं। फिर इसके बाद इनका प्रश्न था कि एलिजिबिलिटी एरिया कि इनको आ, किस आधार पर यहाँ पर मेंशन कराया जाए, क्योंकि ये तो ट्रेनिंग टीचर के बेसिस पर इनका अपॉइंटमेंट होना चाहिए, not as a assistant teacher recruit होना चाहिए। तो इस पर प्रश्न इन्होंने जो कहा, तो इस पर सीधे सीधे इरशाद सर का कहना था। देखिए सारी चीज़ें इन्होंने तथ्यों को पढ़ा है, इसी वजह से ये क्रॉस क्वेश्चन करते आए हैं जस्टिस महोदय दोनों लोग, और इसलिए उनको गुमराह नहीं किया जा सकता। मैं बार बार बोलता रहूँगा और ये चीज़ अपने दिमाग में बैठा लीजिए। जो लोग गुमराह करते आए हैं उनका काम वही है, क्योंकि उन्होंने उतना सीखा है और वो उतना चाहते हैं, उनको इसके इससे ज़्यादा ना आता है ना आएगा जीवन पर्यंत। इस चीज़ को नोट कर लीजिए, ठीक है। अब बात हुई तो जस्टिस इरशाद सर ने सीधे सीधे बोला कि ये अमेंडमेंट में मेंशन है कि जितने भी बीएड के कैंडिडेट हैं वो नियुक्ति के बाद छः महीने का ब्रिज कोर्स के अंडर कोर्स करेंगे, then they are totally eligible और it is mentioned in the amendment, it is totally mentioned in the amendment. मतलब ये पूरा मेंशन है, तो आप फिर उसके बाद फिर कोई प्रश्न नहीं हो। और इनका बार बार प्रश्न है कि इनको ट्रेनिंग टीचर की तरह रखा जाए, ट्रेनिंग टीचर की तरह डायरेक्ट अपॉइंट किया जाए, असिस्टेंट टीचर की तरह ना अपॉइंट किया जाए। तो इस पर तो कोई बात ही नहीं हो रही है। मेन मुद्दा क्या है, मेरा एक ही बात कहना है कि अपने पक्ष की तरफ से एक बात स्पष्ट तरीके से ये बोल देना चाहिए कि सर जब बीएड मुद्दे को, मैं स्पष्ट तरीके से बोल रहा हूँ कि जब बीएड मुद्दे को डिटैक कर दिया गया है इस कट ऑफ मुद्दे से, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स मुद्दे से, तो क्यों आपने न्यायालय का समय बर्बाद किया जा रहा है इन बेफजूल की बातों पर? क्यों नहीं प्रश्न उठाया जा रहा है इस चीज़ पर? ये सबसे बड़ा पॉइंट है, ये रखा जाना चाहिए वकीलों के द्वारा, सीनियर वकीलों के द्वारा। क्योंकि देखिए समय अब कितना लेंगे इनके द्वारा, अब जब एक ही वकील रोज़ आधे घंटे एक घंटे बोलता जाएगा, और वो भी बिना कोई तथ्य बात वाली बात है नहीं जिसपे, तो ये थोड़ा सा समझना चाहिए। हालांकि हर चीज़ बहुत अच्छे से चल रही है, लेकिन हमको जल्द से जल्द चीज़ों को निस्तारित करने पर अपना एक अहम रोल प्ले करना होगा। तो ये बात रही, मैं बार बार बोलूँगा और हज़ार बार बोलूँगा, एक बार नोट कर लीजिए जितने बीएड के अभ्यर्थी हैं, आप सभी सेफ़ हैं और आपको अनसेफ कहने वाले खुद पहली बात तो अनसेफ हैं, उनकी नैया पहले डगमगा रही है तो सोच रहे हैं कि बगल वाली नैया पे कूदें और उनकी भी डगमगवा दें, तो ऐसा तो नहीं होने वाला है। You are on a safe side और आप सेफ हैं।
और तब तक सेफ हैं जब तक नियुक्ति नहीं प्राप्त कर लेते। भविष्य का नहीं बता सकता, मैं बार बार बोलता आया हूँ, बोलता रहूँगा, लेकिन इस भर्ती में आपको कोई हिलाने वाला तक नहीं मिलेगा, इस चीज़ को जान लीजिएगा। आप जहाँ पर हैं अड़िग हैं और आप नियुक्ति पा के रहेंगे अपने योग्यता के बल पर। सो बेस्ट ऑफ लक और परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, जुड़े रहिए हमसे, स्माइल करते रहिए और आपकी स्माइल विरोधियों को वैसे ही पस्त कर देती है। स्माइल करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। So best of luck, thank you so much.